नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको इस मैच से रिलेटेड हर एक प्लेयर का रिसेंट फॉर्म, पिच रिपोर्ट, कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको इस टीम में पिक कर सकते हो, कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसको आप कंडीशन वाइज ड्रॉप कर सकते हो, जीएल का टीम कॉम्बिनेशन, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करने वाला हूँ और स्टैटिकली एंड लॉजिकली prediction देने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप ना से स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखिएगा और चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सब कुछ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसलिए टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। शुरुआत करते हैं जमाइका तलेवास और बारबाडोस रॉयल्स के बीच में कैरिबियन प्रीमियर लीग का फिफ्थ मैच prediction जो खेला जाने वाला है ट्वेंटी अगस्त सात बजकर तीस मिनट पर, कहाँ पर Daren Sammy national cricket stadium Saint Lucia पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। यहाँ पर जो पिच रहता है ना वो जनरली थोड़ा बैलेंस विकेट रहता है, लेकिन अभी थोड़ा स्लो पिच आपको नजर आएगा क्योंकि यहाँ पर लगातार चार मैच खेला जा चुका है और पिच थोड़ा स्लो हो जा चुका है, इसलिए आपको उतना ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच नहीं देखने को मिलेगा। आप टीम में ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर के ऊपर फोकस कर सकते हो, खास करके स्पिनर और मीडियम पेसर बॉलर के ऊपर आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकते हो। इंटरनेशनली ये कुछ मैच का रिकॉर्ड है, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट दे सकते हो, और ये डोमेस्टिक का रिकॉर्ड है और पिछले कुछ मैच का आप रिकॉर्ड देख सकते हो इस वेन्यू के ऊपर। आपको पिच के बारे में लगभग समझ में आ जाएगा। पहला जो मैच खेला गया था इस वेन्यू के ऊपर जमाइका और सेंट लूसिया के बीच में, उस मैच में जमाइका ने पहले बैटिंग करते हुए 187 किया था और लूसिया ने वो रन चेस नहीं कर पाया था। आप देख सकते हो उस मैच में टोटल पेसर के खाते में छः विकेट और स्पिनर के खाते में टोटल आठ विकेट था। सेकेंड मैच में क्या हुआ था, सेंट लूसिया और बारबाडोस के बीच में जो मैच खेला गया था उस मैच में सेंट लूसिया ने पहले बैटिंग करते हुए दो सौ एक मार दिया था, क्योंकि मैं आपको उस मैच में बोला था फ्रेश पिच यूज़ होने वाला है और ऊपर से सेंट लूसिया का बैटिंग ऑर्डर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसलिए 200 मार दिया था और बारबाडोस ने वो रन चेस नहीं कर पाया था। उस मैच में टोटल पेसर के खाते में दस विकेट था और स्पिनर के खाते में टोटल पाँच विकेट था। लेकिन आज आपको उतना ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि जो पिच है ये थोड़ा स्लो हो जा चुका है, इसीलिए आपको थोड़ा कम ही रन देखने को मिलेगा। आप 160 एवरेज स्कोर मान के चल सकते हो, 160 से ज़्यादा रन आपको नहीं देखने को मिलेगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा टीम में बॉलर के ऊपर फोकस कर सकते हो। आप देख लेते हैं जमाइका तलेबाज की possible playing eleven with recent form. Brandon King के साथ आपको मैकोन्जी को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। ब्रैंडन किंग बहुत ही इंपॉर्टेंट बैट्समैन है, ऑलमोस्ट हर मैच में ये ठीक ठाक स्कोरिंग करते हैं। रिसेंटली ये किंग का फॉर्म है, आप देख सकते हो पिछले मैच में इक्यावन रन किया था और मैन ऑफ द मैच हुआ था। बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक आज भी होने वाला है। उसके बाद आपको मैकेंजी को देखने को मिल जाएगा।
इसका रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है। नंबर तीन पर आपको सामरा ब्रुक्स को देखने को मिल जाएगा। एक दो मैच को छोड़ के इसका भी रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है। यहाँ पर शतक, यहाँ पर फोर्टी सेवन और फोर्टी सेवन, ये दो तीन मैच को छोड़ के आप इसका रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, उतना कुछ खास नहीं है, एवरेज है। नंबर चार पर आपको आमिर जांगू को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन कीपिंग सेक्शन से आपको एक प्लेयर को पिक करना ही होगा। फिलहाल अगर आप चाहते हो जोंगू के साथ जा सकते हो, क्योंकि नंबर चार पर ये आपको बैटिंग करते हुए दे सकते हैं और कीपिंग से भी कुछ कैचिंग और स्टंपिंग वगैरह से आपको कुछ पॉइंट देने वाला है। कुल मिला के आमिर जंगू इंपॉर्टेंट पिक तो मैं आपको नहीं बोलूँगा, लेकिन डिसेंट पिक होने वाले है, क्योंकि कीपिंग सेक्शन से आपको एक प्लेयर को तो पिक करना ही पड़ेगा। नंबर पाँच पर आपको रेमंड रेफर को देखने को मिल जाएगा। इसका रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है और ज़रूरत पड़ने में ये आपको बॉलिंग भी करते हुए दे सकते हैं। खास करके इस पिच के ऊपर अच्छा मतलब बॉलिंग करने वाला है रेमंड रेफर, क्योंकि स्लो पिच जब यूज़ होता है तब मीडियम पेसर बॉलर इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद आपको फेवन एलन को देखने को मिल जाएगा। पिछले मैच दो बार बॉलिंग किया था और विकेट लेस गया था, बैटिंग से पंद्रह किया था, लेकिन आज बॉलिंग कर सकते हैं क्योंकि पिच थोड़ा स्लो हो जा चुका है, इसलिए आप ऑलराउंडर और बॉलर के पास फोकस कीजिए, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ। उसके बाद आपको इमाद वसीम को देखने को मिल जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। पिछले मैच जो बैटिंग से 19 किया था और बॉलिंग से तीन विकेट चटका दिया, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। इमाद वसीम का इस सीजन पीएसएल से फॉर्म स्टार्ट हुआ था, कंसिस्टेंसी फॉर्म बरकरार रखा, इसलिए इमाद वसीम बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको क्रिस ग्रीन को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, बहुत ही इकोनॉमिकल बॉलिंग करता है और ज़रूरत पड़ने में ये आपको बैटिंग भी करके दे सकते हैं, इसलिए क्रिस ग्रीन इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको मोहम्मद आमिर को देखने को मिल जाएगा। फॉर्म थोड़ा गड़बड़ चल रहा है, लेकिन मोहम्मद आमिर एक वर्ल्ड क्लास बॉलर है, अब सभी को पता है। मोहम्मद आमिर मस्ट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको गॉर्डन को देखने को मिल जाएगा। इसका रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है। उसके बाद आपको सलमान इरशाद को देखने को मिल जाएगा। आप इसका रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, सिर्फ यहाँ पर दो मैच में विकेटलेस, लेकिन इन दोनों मैच को छोड़ के इसका रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, काफ़ी गजब का फॉर्म है। पिछले मैच में दो विकेट चटक दिया था और ये पूरा ओवर डालने वाला है। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो मोहम्मद आमिर के साथ आपको इमाद वासिम को देखने को मिल जाएगा। डेथ में मोहम्मद आमिर के साथ आपको सलमान इरशाद को देखने को मिल जाएगा। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं बारबाडोस रॉयल्स के possible playing eleven with recent form. Rahkeem Cornwall के साथ आपको काइले मायस को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। राकिम कॉर्नवॉल के पास काफ़ी अच्छा हिटिंग एबिलिटी है, लेकिन वही बात है पिच थोड़ा स्लो हो जा चुका है, यहाँ पर आते ही उतना ज़्यादा हिटिंग करना उतना आसान नहीं होने वाला है। पिछले मैच में रन आउट हो गया था, पिछले मैच में बैटिंग का मौका था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली रन आउट हो गया था, क्योंकि आप समझ सकते हो, ठीक है, आ, कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। आ, उसके बाद आपको काइले मायस को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, ठीक ठाक है, उतना कुछ खास नहीं है। इंडिया के खिलाफ जो सीरीज़ हुआ था वहाँ पर कुछ खास नहीं कर पाया, मतलब एवरेज किया था। और पिछले मैच में दो बार बॉलिंग डाला था, लेकिन आज बॉलिंग कर सकते हैं। मैं बॉलिंग की वजह से काइल मैच को पिक किया हूँ, क्योंकि बॉलिंग से शायद ये एक आधा विकेट चटका के दे सकते हैं। ऊपर से ओपनिंग बैट्समैन है, कुछ ना कुछ रन भी आपको करके दे सकते हैं, इसलिए मायर्स इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको जस्टिन ग्रेव्स को देखने को मिल जाएगा। इसका रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, उतना कुछ खास नहीं है। विकमैन का भी रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है, ये रिसेंटली ओडीआई का फॉर्म है। उसके बाद आपको रामन पावेल को देखने को मिल जाएगा। पिछले मैच में डक पर आउट हो गया था, लेकिन रमन पावेल बहुत ही एक्सपीरियंस बैट्समैन है और अच्छा कर सकते हैं क्योंकि टीम का कैप्टन भी है। उसके बाद आपको जैसन होल्डर को देखने को मिल जाएगा। रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों सबको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। पिछले मैच में चार विकेट चटका दिया था। उसके बाद आपको फेरेरिया को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो उतना कुछ खास नहीं है, हालांकि पिछले मैच में नाइनटीन किया था, लेकिन बहुत ही नीचे बैटिंग करने आएगा। कीपिंग से भी आपको कुछ ना कुछ पॉइंट दे सकता है, लेकिन वही बात है बहुत ही नीचे बैटिंग करने आएगा। उसके बाद आपको नाइम यंग को देखने को मिल जाएगा। पिछले मैच में बैटिंग से 48 रन की एक आउटस्टैंडिंग नॉक खेला था और बॉलिंग से चार ओवर डाला था, लेकिन विकेट ले गया था। अगर आप चाहते हो इसको टीम में कंसिडर कर सकते हो क्योंकि ये पूरा ओवर डालने वाला है, ये बात है, लेकिन बैटिंग से उस तरीके का परफॉर्मेंस नहीं कर सकते। फिलहाल बॉलिंग से आप एक आधा विकेट की उम्मीद कर सकते हो। उसके बाद आपको कैस अहमद को देखने को मिल जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, लास्ट पाँच छः मैच में कंसिस्टेंसी विकेट चटकाया और ऊपर से ये जो पिच है ये स्पिनर के लिए और भी प्रेफरेबल हो गया है, इसीलिए कैस अहमद बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसके बाद आपको बिशप को देखने को मिल जाएगा। आप इसको ग्रैंड लीग में यूज़ करना, ट्रंप पिक के थ्रू आप इसको यूज़ कर सकते हो। आ, कभी भी आपको ये गुच्छे में विकेट चटकाते हुए दे सकते हैं क्योंकि जो पिच है ये थोड़ा स्पिनर के लिए प्रेफरेबल हो गया है। उसके बाद आपको ओबे मैकोय को देखने को मिल जाएगा, डेथ ओवर स्पेशलिस्ट बॉलर है, लेकिन फॉर्म थोड़ा गड़बड़ चल रहा है, आप देख सकते हो, और पिछले मैच में भी विकेट ले गया था। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो काइल मायर्स के साथ आपको बिशप को देखने को मिल जाएगा और होल्डर भी आ सकते हैं। डेथ में ओबे मैकोय के साथ आपको जैसन होल्डर को देखने को मिल जाएगा। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको डेनोवेन फेरेरा को देखने को मिल जाएगा। पिछले मैच में 19 किया था, लेकिन वही बात है बहुत ही नीचे बैटिंग करने का, इसलिए मैं फेरेरा को नहीं पिक करने के लिए आपको सजेस्ट करूंगा। आप आमिर जंगू के साथ जा सकते हो क्योंकि नंबर चार पर बैटिंग करने आएगा। फॉर्म तो उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन एडवांटेज क्या है, ये कीपिंग से भी आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देने वाला है और ऊपर से नंबर चार पर बैटिंग करना आएगा और फेरेरा सात नंबर पर बैटिंग करना आएगा। बैटिंग का कोई कंफर्मेशन नहीं है, हालांकि मिल जाएगा बैटिंग, लेकिन फिर भी आप आमिर जंगू के साथ जा सकते हो। बैटिंग सेक्शन से ब्रैंडन किंग इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। रोमन पॉवेल बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, हालांकि पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था, लेकिन ये ज़रूरत पड़ने में बॉलिंग भी आपको करके दे सकते हैं और काफ़ी अच्छा बैट्समैन भी है, इसलिए अगर आप चाहते हो रोमन पॉवेल के साथ जा सकते हो। फिलहाल मैं तो पिक करके चलता हूँ।
सामरा ब्रूस को अगर आप चाहते हो टीम में कंसिडर करना, खास करके ग्रैंड में आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन से Imad Wasim, Jason Holder must pick होने वाले। काइल मायर्स के साथ भी आप जा सकते हो, हालांकि बैटिंग से उतना उम्मीद नहीं है, बैटिंग से फ्लॉप नहीं जाने वाला है, एटलीस्ट आपको पंद्रह बीस रन मार के दे सकते हैं और ऊपर से दो बार बॉलिंग कर सकते हैं, मतलब दो तीन ओवर बॉलिंग कर सकते हैं। बॉलिंग से एक आधा विकेट आपको शायद चटकाते हुए दे सकते हैं, इसलिए मैं मायर्स के साथ जाने वाला हूँ। फैबियन एलन को भी आप पिक कर सकते हो, ये जो पिच है थोड़ा बॉलिंग फ्रेंडली हो गया है, मतलब स्पिनिंग फ्रेंडली हो गया है, ऊपर से बल्लेबाजी से भी आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देने वाला है, इसलिए कुल मिला के फैबियन एलन भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाले है। रेमंड रेफर को अगर आप चाहते हो टीम में कंसिडर कर सकते हो। राकिम कॉर्नवाल थोड़ा हिट और मिस टाइप का प्लेयर है, आ, लेकिन ये जो पिच है ये थोड़ा स्पिनिंग फ्रेंडली पिच हो गया है, थोड़ा स्लो पिच हो गया है और यहाँ पर उतना ज़्यादा हिटिंग करना आ, उतना आसान नहीं होने वाला है। बॉलिंग सेक्शन से मोहम्मद आमिर इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं, हालांकि फॉर्म थोड़ा गड़बड़ चल रहा है, लेकिन अब सभी को पता है मोहम्मद आमिर एक वर्ल्ड क्लास बॉलर है, काफ़ी एक्सपीरियंस इसके पास है। क्रिस ग्रीन बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, इकोनॉमिकल बॉलिंग करता है और विकेट टेकिंग बॉलर है। अगर आप चाहते हो ओबे मैक्वे के साथ भी जा सकते हो, खास करके बारबाडोस की टीम अगर पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में। सलमान इरशाद बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, सिलेक्शन परसेंट आप देख सकते हो थोड़ा कम है, लेकिन आपका ट्रम्प पिक हो सकता है क्योंकि इसका रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है। और कैस अहमद बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है क्योंकि ये जो पिच है थोड़ा स्पिनर के लिए प्रेफरेबल हो गया है और कैस अहमद का रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी बढ़िया है, इसलिए कैस अहमद बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें तो आप इमाद वासिम को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, आप जैसन होल्डर को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, ब्रैंडन किंग को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना थोड़ा रिस्की हो गया है क्योंकि ये जो पिच है थोड़ा बॉलिंग फ्रेंडली हो गया है। बैट्समैन को कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाइए। अब कैस अहमद को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो और आप क्रिस ग्रीन को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। फिलहाल इमाद वसीम और जेसन होल्डर स्मॉल लीग के लिए एक best captain vice captain option है। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।